जब से रामायन की अनॉंस्मेंट हुई तब से मोवी की कास्ट के बारे में काफी चर्चे हो रहें और सामने आई कास्ट में सिर्फ और साइट पाल लवी आज सीता माता ही एक हैं जो sensible और accurate कास्ट मानी जा सकती हैं क्योंकि साइट पाल लवी नहीं सिर्फ एक excellent actress हैं बलकि उनका innocent face वुड रिस ग्रेस के साथ अपने आपको carry करती हैं साथ ही उनका लुबी सीता माता की कारेक्टर के लिए सही है और साथ ही उनकी सौब डालोग डिलिवरी और एक्स्प्रेशन्स भी इस रोल के लिए फिटिंग है और अगर मिस्स कास्ट की बात की जाए तो वो है रनबीर कपूराज भगवान शीराम और सनी दोलाज हनुमान जी क्योंकि दोनों ही अपनी रोल के लिए फिट नहीं बैटरे क्योंकि रनबीर कपूर का वोईस मॉडूरेशन काफी बेकार है और भवान शीराम का करदार प्ले करनी के लिए एक वरसटाइल आक्टर की जरूरत होती है जो एक कॉम्पलेक्स रोल प्ले कर स्पाई और हनुमान ची के क्यारेक्टर के लिए फन लविंग और लीन आक्टर की जरूरत है जो स्ट्रॉंग भी है ना कि किसी आंगरी यंग मान की जो अपने ढाय के लोगे हाथ के साथ चिलाते ही रहते हूं No offense to Sunny Diol but he is not good for this role क्योंकि सिर्फ साइं पलवी आसीता माता और यश आजरावन ये दोनों ही sensible choice लग रही है आरी पुरुष में भी क्रिदी सानो ना सीता माता एक अच्छी choice थी लेकिन इस movie में सबसे बड़ी गलती movie के director की थी जिन्होंने हमारे पुरानों का मज़ाग बना कर रख दिया लेकिन अब हम उम्मीद करते हैं कि इस बार ऐसा कुछ नहीं हो साथ ही काफी सारे fans का ये भी सवाल रहा है कि रमायन बनानी ही क्यों है क्योंकि रमायन पर एक series बनाना ही सही choice है जो दो बर बनी है आस TV series और दोनों की बर काफी अच्छी बनी है लेकिन पूरी रमायन को एक movie में कैसे दिखाया चाह सकता है और अगर दिखाना ही है तो एक movie की जगा कम से कम 5-6 फिल्में बनानी ही पड़ती है लेकिन इतना time energy और finance आज कल कोई invest नहीं दरना चाहता तभी तो हमारी country के biz director S.S.Raja Molly का महा भारत बनाने का dream project reality बन नहीं पाया है और ये तो उन्होंने खुद नहीं कहा था कि अगर वो महा भारत बनाती है तो 10 parts बनाएंगे वरना नहीं लेकिन इस नई रमायन के director Nitesh Tiwari ने ऐसा कुछ नहीं का है उन्होंने तो out of blue इस movie के announcement कर डाली है तो आप आप बताओ कितने excited हो रमायन को लेकर हम फिर मिलेंगे बाबाई